हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब अपने अपने घरों में बिल्कुल ठीक होंगे। आप सबकी दुआओं से हम भी बिल्कुल ठीक हैं। तो चलिए आज की recipe हम स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, गेहूँ के आटे से समोसे आज हम बनाएंगे, Mini आलू का समोसा आपके लिए। तो सबसे पहले हमने तीन बॉइल्ड आलू ले लिए हैं, थोड़ा सा हरा धनिया ले लिया है, एक ग्रीन चिली ले ली है, हाफ़ टी स्पून हमने red chilli powder, half teaspoon हमने इसमें गरम मसाला पाउडर ऐड करा है। नमक अपने जायके के हिसाब से ऐड करें। अभी हम इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, कुछ इस तरह से हमें मिक्स करना है। ये देखिए, आलू को मैश करते हुए हमें सारी stuffing अपनी रेडी कर लेनी है। ये देखिए, बहुत अच्छे से आज हम गेहूं के आटे से ये समोसे बनाने वाले हैं। ये देखिए, बिल्कुल बाज़ार जैसे समोसे हम जो मार्केट से लेकर आते हैं उसी तरह के आज हम बनाकर घर पर रेडी करेंगे। आलू का Mini samosa, वो भी आटे से हम बनाएंगे, नॉर्मली जो हम घर में चपातियों के लिए यूज़ करते हैं। अभी stuffing हमारी बिल्कुल रेडी है, इसे रख देंगे साइड में और आटा लगा लेते हैं हम। सबसे पहले हमने ये एक कप आटा ले लिया है, इसके अंदर हमने अजवाइन हाथों से क्रश करके डाल दी है। हाफ टी स्पून हम इसके अंदर नमक ऐड कर देंगे और इसके अंदर वन टेबल स्पून हमने ऑयल ऐड कर दिया है। ये देखिए, अभी हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, ज़्यादा ऑयल हम इसके अंदर ऐड नहीं करेंगे। ये देखिए, अच्छे से हाथों से मिक्स कर लेंगे सब चीज़ों को। ये देखिए, आप लोग भी आटे के समोसे ज़रूर बनाकर रेडी करिएगा अपने घरों में, तो आप लोगों को बहुत ही पसंद आएंगे। ये बिल्कुल यूनिक स्टाइल में आज हम बना रहे हैं। मैदे से तो हम बहुत खा चुके हैं मैदे के बने हुए समोसे, आज हम आटे के समोसे बनाएंगे आप लोगों के लिए। अब ये देखिए, थोड़ा-थोड़ा हम इसके अंदर पानी डालेंगे और इसे आटे को गूंथ लेंगे। ये देखिए, अच्छे से हाथों से मलते हुए हम इसे गूंथ लेंगे। ये देखिए, बहुत अच्छे से हमने अपना आटा लगा लिया है। ये देखिए, कितना अच्छा बनकर रेडी हुआ है। अभी हम इसे एक बार हाथ से और सेट कर देंगे। ये देखिए, थोड़ा हमें इसका सख्त डो चाहिए। ये देखिए, ये देखिए, हाथों से हम इसे सेट कर देंगे। एक हमने लोई ले ली है, इसे गोल बना लेंगे। ये देखिए, ये देखिए, हाथों से इसे प्रेस कर देंगे और इस पर थोड़ा सा आटा हमें डस्ट करना होगा बेलने के लिए। आप चाहें तो ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकती हैं, लेकिन आटे से हमने इसे डस्ट करा है तो अच्छे से बेल जाएगा हमारा जो रोटी का शेप हम इसे देने वाले हैं समोसे के लिए। ये देखिए, हमें इसे ज़्यादा गोल नहीं बेलना है। ये देखिए, हमें इसे ओवल शेप में ही बेलना है। ये देखिए, अच्छे से हमें इसे बेलना है, ज़्यादा बड़ा और ज़्यादा मोटा हमें इसे नहीं बेलना है, बस नॉर्मल, न ज़्यादा मोटा न ज़्यादा पतला, हमें इसे नॉर्मल ही बेलना है। ये देखिए, हमें इसी शेप का चाहिए। अभी हम इसमें नाइफ़ की हेल्प लेंगे और इसमें कट लगा लेंगे और बीच में से इसे ऐसे उठाकर ये देखिए ऐसे फोल्ड करेंगे। ये देखिए, प्रेस कर देंगे फिंगर से, आगे से भी हम इसे फिंगर से अपने प्रेस कर देंगे। ये देखिए, ये देखिए, बिल्कुल मार्केट में बनने वाले समोसे हैं। ये उसी तरह हम आज बनाने की कोशिश कर रहे हैं। आप लोगों के लिए लेकर आए हैं ये recipe आटे के समोसे की। अभी आलू की stuffing जो हमने रेडी करी थी, वो इसके अंदर भर देंगे। ये देखिए, अच्छे से भरेंगे हम इसके अंदर, ज़्यादा से ज़्यादा भर देंगे ताकि खाते वक्त जो Garma garam समोसे का आलू निकलता है, उसमें से बहुत ही बढ़िया टेस्ट आए। अभी हम लास्ट में यहाँ फिंगर से पानी लगा देंगे थोड़ा सा और इसे इस तरह से फिंगर से और थंब से दबाते हुए प्रेस करेंगे। ये देखिए, ताकि अच्छे से दबाएंगे हम इसे। ये देखिए, ताकि ये कढ़ाई में जाते समय बिल्कुल भी खुले नहीं और ना ही फटे कहीं से, इसीलिए हम इसे अच्छे से दबाते हुए प्रेस करेंगे। ये देखिए, बिल्कुल इसे अच्छे से हमें लॉक कर देना है। अभी हमने एक कढ़ाई में ऑयल गरम कर लिया है। बिल्कुल भी हमारा जो ऑयल है वो ज़्यादा गर्म नहीं है। बिल्कुल भी आप ज़्यादा गर्म ऑयल में समोसे ना डालें तो आपके समोसे बहुत ही जल्दी बनकर रेडी हो जाएंगे और अंदर से बिल्कुल भी कच्चे रह जाएंगे। ये देखिए, बिल्कुल नॉर्मल तेल है, बिल्कुल भी ज़्यादा गर्म ऑयल नहीं है ये। ये देखिए, बहुत ही लो फ्लेम पर हमें इसे फ्राई करना है ताकि हमारे जो समोसे हैं वो बहुत ही क्रिस्प और गोल्डन बनकर रेडी हों। ये देखिए, ज़्यादा डार्क कलर हमें इसका नहीं चाहिए। अभी एक साइड से हमने इसे पकने दिया था आराम से बिल्कुल, और अब अभी हम दूसरी साइड से इसे अच्छे से फ्राई करेंगे। ये देखिए, गैस की फ्लेम को हमें बिल्कुल लो रखना है। ये देखिए, बिल्कुल भी हाई फ्लेम पर हमें इसे फ्राई नहीं करना है, नहीं तो इसके ऊपर एक बबल्स आने शुरू हो जाएंगे और बहुत ही जल्दी से ये आपके समोसे बनकर रेडी हो जाएंगे। बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनेंगे उस तरह, तो आप इसे लो फ्लेम पर ही फ्राई करें। ये देखिए कितना प्यारा कलर आ रहा है इनके ऊपर। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ये देखिए, कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा ये recipe आपको कैसी लगी आटे के समोसों की। एक बार इस recipe को अपने घर में ज़रूर ट्राई करिएगा आप लोग। ये देखिए, हमारे समोसे जो हैं वो बनकर बिल्कुल रेडी हैं। अभी हम इन्हें एक कढ़ाई में से प्लेट में ट्रांसफ़र करेंगे और आपको सर्व कर कर दिखाएंगे। ये देखिए, ये है हमारा फाइनल लुक। अभी मैं इसे आपको तोड़कर भी दिखाऊंगी कि ये किस तरह से बनकर रेडी हुए हैं। ये देखिए, बिल्कुल मार्केट जैसे बनकर रेडी हुए हैं, बिल्कुल Garma garam. ये देखिए, अभी मैं इसे टोमेटो केचप के साथ मैंने इसे सर्व किया है। ये देखिए कितना प्यारा लुक है। यहाँ तक हमारी वीडियो देखने के लिए thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।